खालसा जी चैनल नू सस्क्राइब करना तो बाच आल नोटिफिकेशन नू जरूर आउन करो ताकि साधी कथा गीतन दी हर वीडियो तो हाड़े तक पहुंच दी रवे अते वीडियो नू लाइक करना ना बुलना जी सद्गुरु जी दी साजी निवाजी परम सनमान योग गुरु खालसा साध संग जी यो फते गजाओ बाहे गुरु जी का खालसा बाहे गुरु जी की फते सो साध संग जी आप सारे ही बड़ पागे हो जित्ते अकाल पुरुख बाही गुरु पार भ्रहम परमे सरदे सरगुन सरूप दसमे गुरु नानक शिरी गुरु गोभिन सिंग सहव जी महाराज ने तरम चलावन संत उबारन दुष्ट सभन को मूल उपारन दे बास्ते अब तार तारया अपना याप परकास कित्ता ओ समहान पवित्तर अस्थान तगर स्री हरमंदर जी पटना साहिब दे साच खंड दरबार दिंगा हाजरिंगा पर दे होए अपना लोग पर लोग सोहला बना रहे हो कलगी तर दसमेश पिता जी दियां खुशियां प्राव्द कर रहे हो एही बड़ेयां पागांदी निसानी है अते एस अब सद्गुरु महराजी दी बगसिस रहमत दा सदका है सोसाल संगर जी इस समय गुर इतिहास दी लड़ी बार कथा चल रही है कभियां दे सिर्मावर चूडा मन कमी पाईसा पाई संतोग सिंग जी द्वारा रचित सिरी गुर परताव सूरज ग्रांदी सत्मी राष चल रही है कल दे पर संग अंदर आप सारया ने सर्वन किता जेस विले महान विद्वान महान तत बेता पाईसा पाई गुर दाह जी काभल तो चल के कांसी नगरी विखे आये ओ थे गुरू की गाथा कांसी नरेश नू सुनाई ओ पहला ही मन करके गुरू का सेख हो चुक्या सी बहुत परवावत होया बेंती किती चरन पाहुल देके सानू अपना सेख बनाओ कांसी नरेस शेक बन गया देखा देखी हजारहीं लोग कांसी बसी शेक बन गय 15. ubiquta सन्याशया बडना फिकर पैगया के कांसी नरेस ओ पाई गुर्दास जीदा सेक बन गया देखा देखी सारे सेक बन दे जा रहे हैं यह चंगी गल नहीं ये सिवादी नगरी है आकर के पाईसा पाई गुर्दाश जी नूं कहा सन्यासियां ते पंडताने ब्रह्मणा ने तोसी सिवादी नगरी विच बस रहे हो तो अनू सिवादी अरादना करनी चाहिए दी है पूजा अर्चना करनी चाहिए दी है ताहीं मुक्ती मिलेगी क्योंके सिव जी ने ए नगरी रची है और बरदान दिता है कांसी मरनांत मुक्ते कांसी विजो मरेगा वो मुक्त हो जाएगा बैकूंट चला जाएगा तो अनू भी चाहिदा सिवान दी अराधना करो जे नगरी विच रहना है नहीं ता साथे नाल चर्चा करो क्या ठीक है असी चर्चा करन लई त्यार है चर्चा कर दें तेन सबाल किते के साथ जोग आद ध्वापर आदक जोगां बेच राम क्रिशन नाम मंत्र परसेद सी पर गुरु नानक देव महराजी ने नवा सरोमनी मंत्र वाही गुरु मंत्र के में उचारन कीता जद के राम क्रिशन मंत्र ए मवजूद सन गुरु नानक देव जी ने सरोमनी मंत्र वाही गुरु मंत्र केहा है दूजा जो तीरत राज है सारे तीरत राज अम्रत सर सरोबर नू केहा है ते तीजा स्री गुरु गुरंद सहेवनू सरभोत्तम गुरंद के है ए तिन्य गल्ला बेद सास्तर पुराणा दे परमान द्वारे सेद करके सन्नू सुनाओ दस्व पाईसाव पाई गुर्दाह जी ने वाई गुरु गुर्मंतर दा बेदा पुराणा दे परमान द्वारे सिद करके दस्या ये भाहिगुरू मंत्र नमा नहीं है ये राम क्रिशन नाम मंत्र तो पहला भी भाहिगुरू मंत्र मौझूद सी जो देवतिया ने गुप्त कर दिता सी अलोप कर दिता सी के आम मनोख ते दैतानू दे हाथ ये बाहिगुरु मंत्र ना लग जावे नहीं ता बाहिगुरु मंत्र दा जाब करके साड़िया पद्विया खो लेंगे स्वर्ग ते कभजा कर लेंगे इसलिए उन्ना ने गोप कर दिता सी और तहन सद्गुरु नानक दे पात्साजी ने हाँ बले हारी सद्गुर अपने जिन गुपत नाम पर गाजा वाहिगुरु पात दे चार अखर हन वावा हाहा गगाते रारा एक एक अखर दा नौ नौ जोग तक सद्गुरु नानक दे पात्साजी ने जाब किता जेसले महापरलो किती सी, छती जोग कियो गुबारा, छती जोग तक गुबार को पहनेरा सी, ना सूरज, चंद्रमा, तर्ती, अकास, पताल, कुछ भी नहीं सी, जीयाँ जन्त, बेद, सास्तर, पुरान, कुछ भी नहीं सी. एको एक अकाल पुरुग भाहिगुरु निर्भिकल्व समाधी वेच लीन सी, उस समय उसे दवरान, सद्गुरु नानक देव महराजी ने एक एक अक्खरदा नौ नौ जोग तक जाप करके, इसनौ सम्रत कर दिता, सक्ती पर दिती, और जिन गुबत नाम पर गाजा, जो भाह पाईसापाई गुर्दाह जी ने सन्यासियां ते ब्रह्मनानू कल दो अक्खरां दा, अर्थ करके दस्यासी, वावा ते हाहा दा, आज गग्गा ते रारा दा, पाईसापाई गुर्दाह जी ब्रह्मनानू ते सन्यासियां ते ब्रह्मनानू ते सन्यासियां ते सर्वन अपो अपनिया मनों बिर्तियानु विकाकर करिये गुर की मूर्द मन महत्यान गुर के सवद मंत्र मन मान गुर के चरन रिदय लेता आरहूं गुर पार ब्रहम सदा नमस कारहूं सद गुरांदे पवित्तर चरना कमलानु हिर्दे विजवसंदे होए रसना पवित्तर करिये सारे माई पाई गजबाज के अखिये सतनाम स्रेवाहे गुरुजी फेर सारे गजबाज के अखिये सतनाम स्रेवाहे गुरुजी सतनाम स्रिवाहे गुरु साहिब जी ज्याना रंकं गिराधी संग गोतीतं स्वच्च साखेणं सो साथ संगय जी कभिया दे सर्मावर चूडा मन कभी पाईसा पाई संतोक सिंग जी अगली कधा बर्नन कर रहे हैं पाईसा पाई गुर्दाज जी कांसी निवासी सारे ब्रह्मना थे सन्यासियान संभुदन करके उन गगा अखर दा आर्थ दस रहे हैं के ग्याना कारंग जो ग्यान दा सूरज है फिर गिराधी संग जो बाणी दा इस्वर है बाणी पती है सुरस्ती दा भी पती है जो सुरस्ती बिद्या ददाती बिन्यम है उस्दा भी पती है मालक है फिर गो तीतं बाणी तो अतीत है या गो नाम इंद्रिया तो अतीत है फिर स्वाज पवित्र तो पवित्र है साखिनं साखी रूप है गमना गमे भी नाय तंग गंकारंग नमामिहं गमना गमनंग आवा गमन तो रहत है गगे अखर द्वारे सिद कर रहन गजो गमना गमना आवा गमन तो भी नाय रहत है ते तंग रकारंग नमामिहं उस परमातमा दे लखाए करारे अक्रनू मैं नमसकार करदां राम बीज सुरेश भरंग राम जो रमया होया है राम रमे सोई राम आना जल्थल मैल एक समाना राम जो अकाल प्रूग बहिज़ गरू जो रमया होया जला थला अकासा पताला में परिपूरन है। उस राम दा बाचक है। स्री गुरु गृंध सहिभ जी एंदर जिनने भी राम पाद आये हैं। वा काल पुरुग भाहिगु दे बाचक है। जी टेतरे जुक दे अवतार सरी रामचंदर जीकर वहनुदі उते हैं, तो एर रामचंदर शपाय। तो बिदवन्यदा कहतन है। एक राम दसरथ का बेटा, एक राम गटगट में लेटा, एक राम का सगल पसारा, एक राम जो सब ते नैनाला। कौन राम दसरत का बेटा, कौन राम घड़ घड़ में लेटा, कौन राम का सगल पसारा, कौन राम जो सब ते ने आरा एदा जबाब है, राम चन दसरत का बेटा, माया राम घड़ घड़ में लेटा, बिंदू राम का सगल पसारा नर्गुन राम जो सब ते ने आ रहा जो नर्गुन राम है जेदा कोई आकार परकार चक्र छेहन नहीं है जेसर आम बारे कलगी धर्दस मेश पिता जी ने जाब साहब दे पहले छखंद शपः छंद वेच उचारन किता चक्र चिहन और भर्ण जात और पात नहिंजे रूप रंग और रेख पे को कह न सकत के अचल मूरत अनभव परकास अमें तोज कहिजए कोट इंद्र इंद्रान साहे साहान गणिजए तेर भवन महीब सुरनर असुरनेत नेत बंतरन कहत तव कर्म नाम बर्नत सुमत तव सर्व नाम ए सारा चंत जो छपए चंत वेच उचारन किता है जो अकाल पुरुग बाहिगुरु जेदा कोई अकार परकार चकर चेहन नहीं है सो ए सारे भीज रूप है सारे देवतियां दा जो इस्वर है सारे देवते ते देटां द्वारे नमसकार किता गया जेस अकाल पुरुग बाहिगुरु नो देवते भी नमसकार कर दे हन देट भी नमसकार कर दे हन सारी धुन्गा नमसकार कर दी है क्योंके जेस ठाकुर से नाहीं चारा तांको की जाया सद नमसकारा जिसनु देव देंद सारे नमस्कार कर दे हन। सर्बास्रियं सर्बमिती सो सारेयां दा वु आसरा है सर्बास्रियं सर्ब सारेयां दा आसरा है सर्मिती सक्ती सक्ती संपन है सारी मर्जादा दे सहथ सक्ती संपन है तंग रंका रंग नमा में हम उस परमातमा दे लखाएक रारे अखर नून मेरी नमस्कार है इतेत्व महा बर्नंग जो इस तरह महा बर्नंग महा जो चार अखर हन बाहिगुरू मंतर दे पाव नायंग महूर महू जो महूर महू जो बारंग बार इस बाहिगुरू मंतर दा जाब करदा है सेवकानु चारे फलां तरम अर्थ काम होगते चार पदार ते चारे मुगतियां दाता है बाहिगुरु मंतर जो सर्दापावना देनाल बाहिगुरु मंतर दाजाब करता है ये चारे फलां दाता है चारे पदार चारे मुगतियां तरह मर्थ हर काम मोखे चार पदार थान सा लोग, सा योज, समीप ते सरूपे चार मुक्तिया हन जो सिरी गुरु नानक परकास वे चारे मुक्तिया दा जेकर चूड़ा मन कभी पाइसा पाइस अंतोग सिंग्जी ने किता है सा लोग परमात्मा दे लोग बिच बसना सा योज परमात्मा बरगा होना समीप परमात्मा दे नेडे बसना ते सरूप परमात्मा दा सरूप हो जाना चारे पदार थे चारे मुक्तिया उसनू प्राप्त हुंदे अन जो भाहिगुरु मंतर दा जाप करदा है सिद्धी एबना संसिय है सिद्धिया सिद्धिया भी प्रावत हुंदिया आनेश विज कोई संसा नहीं है दोहरा मंत्र राज संखेप कर कहो जथा मतसार असा ने अपनी भुद्धी अनुसार संखेप विज महा मंत्र जो सरोमनी मंत्र भाहगुरू मंत्र दा बिस्तार दे नाल थ्वानू सुनाया है जेसा मुझे निज रूप लह होत सिंद पब पार जो इस भाहगुरू मंत्र दा जाब करेगा इस महा मंत्र दे सकती नू समझ लवेगा हो सिंद पार संसार समंदर तो पार उतर जाएगा चौपए सुनो हो दुत्यां स्री ग्रेंथ जो बाणी आया ब्राह्मनों सन्यासियों हुन दूजे सवाल दा उतर सुनो पहला था बाहिगुरु मंतर दा विस्थार दे नाल बेदा दे परमान दुआरे सेध करके सुनाया हुन स्री गुरु ग्रन सहब जी दी महमा दर्सार है हन है ब्राह्मनों ते हान देखे स्री गुरु ग्रन सहब जी दी बाणी दा महत्म सुना करो रतना कर अंगन गुन खानी जो गुर बाणी रतना दी खान अंगन त गुना दी खान है सिरी गुर एहे नमित अबतारा सुभाय मानस रोमनी सद गुरु नानक देपाट साजी ने इसे बास्ते अबतार तारया सिरी केसब निश्चे बपधारा सिरी सुभाय मानस रोमनी केसब केसाँ वाला जो अकाल पुर्ग भाहि गुरु नानक रूप तारन कीता जोद रूप हर आप गुरुनानक कहायो आप नराइन कलातार जग में परभरेयो निरंकार आकार जोद जग मंडल करेयो सो केसां वाला जो केसो केसो कुकी है ना सोईया है असार राद दिवस के कुकने कभूं के सुने पुकार केसब नाम केसा वाला जो परमात्मा है उसने गुरुनान के सरूप बिच अवतार का रहा जिस विले बाबा कालू जी कलियान दास जी ते माता त्रिपता जी ने बड़ी पारी तब किता तफशिया दे परसण होके अकालप juegos भाहिगुरु ने आकास बानी दुआरे कहा असी थ्वाटी पगती थे तफशिया दे परसण हां बार मंगो ते माता त्रिपता जी ते बाबा कालू जी ने हत जोड के बेंती कीती हे अकालपुरुग भाहिगुरु जे तुसी परसान हो तां साथे ग्रह बिखे पुत्तर बन के आओ किया तथा अस्तु ऐसा ही होवेगा सो जे सबले अवतारत आरंदी बारी आई विसनु पगवान ने किया महराज मैनू आगया देव मैं अवतारत आरंदी जनना है अकालपुरुग भाहिगुरु ने कया भिसनु जी तुसाने चोवी अवतारत आरंदी 10 30 जै वोघरकविघू पेजिया लुक कामनी सर्णु आप जाना पेढ़ना मैं बादा कर आया मातात्रिपता जीते बाबा कालू जीनु सर्व कला संपूरन फलेया अनद कला होई ठाकुर चड़या ठाकुर मालक अकाल पुर्ग बाहिगुरू अनन्त सक्तियां लेके माता त्रिपता जीदे ग्रह विखे परगट होई गुरू नानक करूप बेज परगट होई सो कभी जी बर्नन कर रहे अन निर्खेयो काल जन आय सो थोरी विचारया के कल जूगी जीवां दी आयू थोड़ी होवेगी जोग जाग जाप बने न पोरी जोग जाग ताप ए साब रंचक मात्र भी इनना पासों नहीं हो सकना कल जूगी जीवां पासों क्यों के सौ साल दी उमर है जदो सद जूग दे विच लोकां दी आयू लख बरें दी हुंदी सी पाईसा पाई गुर्दास जी इस गल दी पुष्टी कर दें लख बरें दी आरजा सद जूग दे विच लोकां दी आयू लख बरें दी सी एक लख साल उमर सी तरेते विच दस हजार साल द्वापर विच एक हजार साल कल जुग दे भी सौ साल वो भी गरांटेड नहीं है ते सौ साल विच की कर लेंगे जो तो लख लख बरे उमर सी उस समय जाग ताप कर दे रहन दे सन हुन कल जुगी जीवां पासों ना जाग हो सकना है ना ताप और कोई सादन नहीं होवेगा पूर अब तारम अस्थापन है तू पहला तारम दिया अस्थापना बास्ते तान तारत प्रव किर्पा अगनिके तू किर्पा दे कहरा काल पुरुग वहिगुरू अब तारत आर्दे आये हन ताह ते जेह बिद जग कल्याना ताह ते जिस परकार सारे जगद अकल्यान होवे फोत बही बिद कृत पगवाना पगवान अकाल पुरुग वहिगुरू ही किर्थ कर दे हन जो किर्थ कर दे हन वो किर्थम नाम है किर्थम नाम कथे तेरे जेबा सत नाम तेरा परा पूरबला जो जो कौत की ते वो किर्तम नाम है ते सत नाम अनादी अते सरोमनी मंत्र है सारे मंत्रां दा सरोमनी मंत्र सत नाम मंत्र है अबर साधना बने न कोई कल जुगी जीवा पासन होर कोई साधनाम नहीं बन सकता गिरेबान वाचा अत गोई और विद्वाना ने घिरीवान जो बाणी दे ग्याता सान। उन्ना ने संस्कृत विद्या लुको के रखी सी। छेती पढ़ूंदे नहीं सान विद्वान पंडत। किसे नू संस्कृत पढ़ूंदे नहीं सान। तान कलकी धर दसमेश पिताजी ने अनन्दपुर साहिब पंच सिंगान। कांसी विखे पे जैसी संस्कृत विद्या पढ़ लगी। उनताय आम हो गई है। संस्कृत महा विद्याले बहुत खुले हुए है। अधे नेड़ ही लोकल अधे थोड़ी दूर थे संस्कृत महा विद्याले है। जिते संस्कृत पढ़ हुंदी है। आठे सभका क्था बाचक यानि चरंजीत सिंग्जी जव जव पढ़ है। उर्भे नर्ड़ साहब सेवा निबा हुए है। पहला है एंत्ते लोड़ सेवा कर दे रहे। उननने इत्तों ही संस्त्री किती है संस्कृत विद। उन मवजूदा ग्यानी चरंजीर सिंग जी कथा बाचक भी सास्तरी कर रहे नेड़े इयह चाउंगते संस्कृत महा विद्यालें उस समय भी संस्कृत छेती पढ़ंदे नहीं संna जड संस्कृत महा गयता संna पढ़त पढ़त है आयो भितीता Sanskrit बढ़िया पढ़ दो सारी तुमर लंहीं जन् दी सि पहला था sanskrit पासा उसारना बहुत कथना है फिर उसनो पढ़ना समझना बहुत कथना है समझ के हिर्देवित आरना बस तो भी कथना है यह कथन विद्या है sanskrit पासा पहला भी सि पर गुरु नानक दे पात्साजी ने सुखेन पात्साज जो आम बोली जो परचलत सी उस बेचे सब्द उचारन किता तांके आम लोकां दे पल्ले पैसा के समझ आ सके गुर्बाणी इनी सुखेन है कि कोई भी पढ़ सकता है समझ सकता है पूरी पूरी समझ ना आवे टूक मतरता समझ आई जन्दी है पामे बहुत पढ़ा लिखया ना होबे उसनु भी समझ आ जन्दी गुर्बाणी इनी सुखेन है सो संस्कृत विद्या पढ़ देयां पढ़ देयां सारी उमर लग जन्दी सी हवाय कब ध्यान दे भिपरीता कदों संस्कृत बिद्या पड़े नौ परकार दे ब्याकरन पड़े अध्यन करे फिर उसनु विचारे विचार के हिर्दे विश्तारन करे कदों ग्यान होवे ते कदों संसार बलों भुद्धी उल्ट के ते बल जोड़ जावे ते आता ते आन ते ए तेर कुटी है ते आता जो ते आउन बला है और ते आन किरिया है ते जो अकालपुर्ग वहिगुरू है संसारा कार बिर्ती उल्ट के ब्रह्मा कार बिर्ती हो जावे इस बरा कार बिर्ती हो जावे ये उदों संभव है जे बाणी समझ बेचावे परउपकार हेत गुर स्वामी स्वामी मालक पूरन सद्गुरु नानक दे पत्साजी ने जगत दे परउपकार बास्ते सुलभ गिरा बरनी गुन गामी और सुब गुना दी खान सुलभ गिरा बहुत सुखेन बाणी बरनन किती उचारन किती नामी नाम एक दिखरावा और जेस गुर बाणी बेच नामी ते नाम नू एक रूप करके दिखाया सब्द सुर्त मारग इम गावा सब्द सुर्त भव सागर तरिया नानक नाम भखाने सब्द गुरु सुर्त दुन चैला सब्द आते सुर्त दा मारग दस्या सथ असत दो आउपद जोरे और सथ ते असत ए दोने पद पहला जुड़े होए साने कठे सान सथ सथ कर असत भिछोरे साथ करके सैद कीटा, साथ बिछोड देता जिमें साथ असाथ जुड़े होए सान, कथे सान यसे तरह तर्तीत आकास आपसमें जुड़े होए सान तर्त आकास बिछोडेयन फिर प्रमातमा अकालिपरुग बहिंगे ने तर्ती नू अड कीटा गलिच्या बनाया, अकास नू चंदवा बनाया, बेन थम्मा गगन रहाया, ओ अकास बिना थम्ले तो अड्या होया है, पर मातमा दी सक्ती दे नाल, सो इसे तरह साथ गुरू नानक दे पात्सा जीने साथ असाथ दा निर्ना करके, आसाथ नू छड़ दिता, साथ नू ग्रहन किता, 6 आथमा असथ अविध्या, आथमा साथ है, अविध्या असाथ है, महा गूर कर परगटियों सधिया, सदीब काल महा गूर ए बानिय उचारन क आम लोग सत असद दे पेद नू जान लेन इसे करके नाम उचारन दी रीत दसी के नाम उचारन करन दे नाल सत असद दा पता लग जावे हर है खान रेत मैं बिखरे वहस्ती चुने उन जाई कव कभीर गुर्पली पुजाई कीटी होय कै खाई हरी परमात्मा खंड ρूप है संसार रेत रूप है ओ परमात्मा सारे संसार विच बयापक है जिमें खंड रेत विच मिक्स हो जावे उसनू हाथी चोणनी सखदा कीटी होय कै खाई कीडी बिर्ती बाला निमर्ता बाला वो रेत चोंभ खंड चोग लेंदी या कीड़ी रेत चढ़ दिन्दी एसे तरह जमन हंसे दोद पी लेंदा पाणी चढ़ दिन्दा है इसे तरह उत बेते परम हंसे महापूर्क जड़े हन साथ दू ग्रहन कर लेंदे हन असाथ दा त्यां कर देंदे हन नाम अरूप, अरूप सुवामी, सुवामी मालक भी अरूप है, उस दा नाम भी अरूप है, नाम बृती ते तद पग गामी, नाम दे अभ्यास बेच बृती लगाउन करके, बृती टिका करके नाम दा अभ्यास करे, ता उस अकाल पुर्ग बहे गुरू दे सरूपनू प्रा बार स्रेट सद्गुरा ने ए सुलव बाणी परगड कीती। जाते हुए अमर थिर ए हो नर। ए मनुख कल जुगी जीव तांते अमर होके स्थिर हो जन्दे हन। बेद हुँ कहा तिरकांड बिधाना। बिधाना बिधाता बर्मा ने तिरकांड वाला बेद उचारया। इसनु तिरकांड बेद आख दे हन। बेद बर्मा दा उचारया हुए परमात्मा दे जसनु गाइन करदा है तिरकांड बेदा दुआरे चार बेद हन। चारे जुग हन, चव जुग हन दे चार बेद हन, पहला सत जुग दा बेद साम बेद है, त्रेते दा रिग बेद है, दुआपर दा जुजुर बेद है, कल जुग दा बेद अथर्बन है, साम कहे सेतंबर स्वामी सच मैं अच्छा साच रहे, सब को सद समावे, रिग कहे रहे पर पूर आम नाम देवा मैं सूर नाय लेया प्राचे जाहे नानक तव मुखंतर पाहे जुज मैं जोर छली चंद्रावल कान कृसन जादम पाया पार जाद गोफी लेया आया बिंद्रा बन मैं रंकिया कल मैं बेद अथर बन हुगा नाम खुदाई अल्ला उपाया सो इस तरह चार जूग है चारे जूगाँ दे चार बेद है सो बेद तिरकांड है इस देविश तिन कांड है कठन करम उपासन ज्ञाना पर तिने कठन है करम कांड उपासना कांड ते ज्ञान कांड तिन कांड है और बेदावेच एक लख सलोग लिख्या हुया है असी हजार सलोग कर्म कांड दे हन सोला हजार सलोग उपासना कांड दे हन चार हजार सलोग ज्यान कांड दे हन जो चार हजार सलोग ज्यान कांड वाले हन जो परमेशर्दी उस्तद करते हन वो पढ़न जोग है न बेदा बेच जिनने भी सलोग है न कर्म कांड़ दे सब कंट्रोवर्सी वाले है न दुधा पैदा करन वाले दुधा पैदा करन वाले है न जिमें बेदा दा एक सलोग है के बीच अष्ट मी मीच गुर अष्ट खष्ट मैं सेख पंच दसी गुर सेख म बंट एक ब आव शिहा पूर चछाश्टा सेक्डाव वाएद। पूरुमासी वाले दें लुट चलह दो नहीं है। यह अठर माले देन जड़ा कोई पाण कर आवसद्दा रहह जानसा थां। प्रब्स नितल माने सेलग एुट इलतन था नहीं है। चार हजार जड़े सलोक परमेसर दी उस्तद बाले हन। परमेसर संबंदी उही पड़न जोग हन। तो भर्मा ने तरिकांड बेद उचारन कीता जो पड़ने बहुत कथन हन। महा जतन साधक हन। जड़े साधक हन महाजatन करके बड़े जतन करके पढदेता हन पढ़के उसनु समझना ते समझ के फ़र विचारना ये बहुत कठन है कालकुल जाने के पर्मन बाधन और बाधना उन्ना दी जब बाधा धूर नहीं हुंदी बिगन बाधा धूर नहीं हुंदा जो पहिला था समझी नहीं होंदी की करना है की नहीं करना है बहुत सारे जो ना करन योग कर्म हन वो भी कर्म कांड बिच 80,000 सलोकवां बिच लिखे होए हन इस करके बिगन बादा दूर नहीं हुंदे दोहरा सास्तर बेद के अर्थ फल जदप बिचार एता आर चार बेद छे सास्तरां दे अर्थ नुझे कर बिचारे ते हिर्दे विश्ता अर्ण करे तां फल मिलदा है सिरी गुरु ग्रंथ बिलोक ते देते वेग फल चार पर सिरी गुरु ग्रंथ साहब जी दे धर्सन करन मात रही Shri Guru Granth Sahib Ji चारे फाल, चारे मुक्तियां चारे पदार्थ देन दे हन नाल ही चारे पदार्थ, चारे मुक्तियां प्रावत हो जन्दियान जुंदे जी मुक्त हो जन्दा है बेनी का है सुनहुरे पागता हो मर्न मुगत किन पाई पागत बेनी जी दा सब्ध है स्री गुरु जराल साहीव जी दे अंदर फागत बेनी जी बहार राज दे एक मात्र पागत होय हन हो रबदास पागत कभीर इक इस कांसी वेच उत्तर प्रदेश वीच होए हन पर भिहार देपागत एक बेनी जी होए हन जिनन देटेन सब्दलण श्रीद गुरु ग्रंथ सहेब वीच श्री जिनना ने भी पाई आए जिवंदे जी पाई है श्री गुरु ग्रंथ सहेब जी देधरसन करनाल ही ओ पुगती मुगती सा चारे पदार चारे मुगतियां प्रावत हुंदियान अडेल नित प्रत रोच और तार दरस गुर कीजिये निता परती हरदे विज रूची तार करके स्री गुरु गरंस अह महराजी दा दरसन करिये निखल जनम तम पाप खिनक हर दीजिये और जनमा जन मांत्रां दे पापा रूप हनेरे नू एक छेन बेज दूर कर लईये कोट जग फल दान सुनत रब पावनी श्री गुरु ग्रण सहेब जी दी बाणी पड़न अते सुनन दे नाल करोडा जगां दा फाल ते दान पुन करन दा फल प्रावत हो जन्दा है कई कोटक जग फला सुन गावन हारे राम गावन बाले आनू ते सुनन बाले आनू कई करोडा जगां दा फाल दान पुन दा फल प्रावत हो जन्दा है और स्री गुरुगरंद सहब जी दी बानी जो है कुर्बानी भिजली दे समान परकास करन वाली है और ओ मुक्तिदा अधकारी हो जन्दा है कुर्बानी पढन वाला सादर सोड संभारत यत्मत माने भी जड़े मनोख स्रेष्ट बुद्धी बाले हैं ओ सादर पूर्वक इस बानी दा भ्यास कर दे हैं जो बानी नू संभाल दे हैं संभाल के सोद के पढ़ दे हैं ओ छेती मुक्त हो जन्दे हैं जनम मरन कट दोग पाप जिब जान भी ए गुर्बानी जनमा जनमांत्रां दे पापानू कटन वाली है जिस तरह गंगा जान भी जो ए गंगा दा नाम एक जान भी भी है जो जान भी रिखी दे गोड्यां चो निकली है इस करके गंगा दा नाम जान भी है जमें गंगा पापानू कटन वाली है इस तरह गुर्बानी पापानू कटन वाली है पंचम पिदा जिदा बहुत सुंदर सब्दा है श्री गुरु गुर्ण सहब जी दे अंदर गंगा जाल गुर गोविंद नाम गोविंदा नाम ही गंगा जाल है जो सिम्रहत इसकी गत हो बाए पीवत बहुड न जोन पर माम जो गोविंदे नाम रूपी गंगा जाल नूँ पीवेगा जो रासी लग जूनिया विच नहीं परमेगा वो मुक्त हो जाएगा गोविन्दा नाम ही गंगा जाल है जिमें गंगा पहुं समू पापानू कटन वाली है गोविन्दा नाम जो गुर्बाणी विच दर्ज है ओ गुर्बाणी पापानू कटन वाली है ब्रमा देक सुर ब्रैन्दता है उस तात ररे ब्रमा विषनू महे साधङ सारे देवते जे श्री गुरु गर्ण सहिव जी दी बाणी दी उस्तत करदे हन हो निजकर पुस पह बिषन ग्रेंट पुरलेतर और भिषन एप्णे अथीं लेकर के फुल अर्पन कर दये पेटा कर दये कर दये मेहतीरत द्रग इससेस सार्धर रे और सारे तीरत पिर्थभी द्हे शारे देवी देवते जी स्री गुरु ग्रण साहव जी दि उस्तध कर दये हन और शिरी सुबायमान जो अकालपुरुग बहिगुरु दी जो तुर्की बाणी है ओ तुर्की बाणी समू पापानू कटन बाली है मोखा रोहन प्रगट गिरा अग खंडणी जो गुर्बाणी है ओ अग खंडणी पापानू खंडण बाली नास करन बाली है मुकती रूप परवत चडउन बाली है दोख दरिद्र संताप पाप बले दंडणी पँच महादोखन काम क्रोध लोब मोहंकारे पंच महा दोख हैं, दोख दलिदर, संताप, आद ब्याद उपाद, तेन ताप जड़े हैं, ते पाप दे बालनू दंड देन वाली है, जास सदन गुर गुरंथ गिरा आला पहीं, जिस कारदेवी स्री गुरु गुरंथ सह महराजी दा परकास है, और जिते बाणी पड़ी जन्दी है, सुनी जन्दी है, गुरु बाणी पाठ दा उचारन हुन्दा जिस कारदेवी चुरु पुनपुन स्री गुर ग्यान त्यान जप जाप हीं, ते पुना-पुना बारंग बार सु बाइमान स्रोमनी, गुरु सहिव जी दा ग्यान त्यान जप जाप हुन्दा रहनदा है, सो बैकुन्थ परताप तहां छिन ना तरह, ओ ते बैकुन्थ परताप बणया रहनदा है, खिन मात्र भी टलदा नहीं है, सो जो नाम जप दा है, ओदे सिर ते छाप बणी रहनदी है, परताब बन्या रहन्दा है ओ कदे भी एक छेन मात्र भी टालदा नहीं पिछे परसंग बिज कथा आई सी जिस बले अती सनमान जोग सांत हरदा सिखा दे मुड़ी बाबा बुड़ा साहब जी ने शरीर त्यागया शरीर त्यागन तो पहला अराधन ना किता छेमें पात्सामेरी पिरी दे मालक जिनना बाबा बुड़ा सहब जी दे बरधान द्वारे छेमें पात्सा जीदा पिर्थवी ते आगन होया अंतन समये दर्शन करना चंधे सन अपने पुतर पाई पाहना जीदी बाँफढ़नी चंधे सन जदो आए शरीर ते आगया गुरु सहिब जी ने आप बिबान एक मुड़े ते चुकिया बाकी तेन सिंगाने हो चुकिया संसकार करन गए संसकार करके बापस आए और गुर्बानी दा पाठ कर आया देख बरताई सिख्छा ने बेंती किती महराज जदो बाबा भुड़ः जी दे अन्तम संसकार भ隻 आज आए सां़ ते सारे आए शरा ने च्छा बढ़ी हो इसी जदो बापस पर ते सिर्फ तवाड़े सिर्थ जब च्छा सी बागी सारे ने शरा ने च्छा अलोप हो गई एक ही कारण महराज ताँ छेमे पत्साजी ने क्या उस बिले सारे डर दे मारे सत नाम बाहिगुरू दा जाब कर रहे सन मौत तो सारे नू डर लगदा है उन नास्तक तो नास्तक बंदा भी मसाना भी जन दा है ते सत नाम बाहिगुरू उचारन कर दा है बदो बदियो दे मुहों बाहिगुरू उचारन हो जनता है इसलिए छ्छा बढ़ी होई सी जदो बापस आये ते सारे अनु सतना बाहिगुरू पो लगया माया मौ बच फस गए इसलिए उस संती रूप जो छ्छा सी सिरा ते बढ़ी होई अलोप हो गई अजी हर बेले उस अकाल पुरुग बाहिगुरू नू चेते कर दे रहन दे है इस करके साठे सिरते संती रूप छा बढ़ी रहन दी है स्री गुरू ग्रंद साहब जीदा जिते उचारन होंदा है पगत कबीर जी फुर मुंदे हैं कबीर जांकर साद नसेविया है नसेवा नहींद साठे पूत बसा थिनमा है उनना करा मिजब पूत प्रेद बस दे हनदे जिनना करा मिजब आई उचारन हुंदी प्रबूदा नाम उचारनी हुंदा ते गर मरहद सार खे ओ करुनभी ओ मसण पूमी बांग जानो वो मरगट है, वो कारण नहीं मरगट है उथे पूत प्रेद बास देयान, मसाना विच पूत प्रेद बास देयान इस करके जिस कार विच गुरबाणी दा जाब उचारन हुंदा है जाब किता जान दा है, उथे बहुत परताब बाद दा है और तेने छेन ना टराये कि छेन भी वो टलदा नहीं है पुन पुन सिरिगुर ज्यान त्यान जप जाप ही सब संपत रिद सिद्ध रमा निजकर करे सारिया संपतामा रिदिया सिदिया ते रमा लचमी भी अपना कार निवास कर दी है दाźते तजहो असार जानमत मंद नी होर बाणी जो है भुद्धी नु मंद करन वालि और इदे नाम नु जपो होर सब बाणी यह जो गुरू तो बिना जो कच्ची बाणी है वो भुद्धी नू मंद करन बाली है सद्गुरु बिना होर कच्ची है बाणी बाणी था कच्ची सद्गुरु बाजयो होर कच्ची बाणी कह दे कच्चे सुन दे कच्चे कहन बाले भी कच्चे हैं सुन बाले भी कच्चे हैं इसलिए कच्ची बाणी नू छड़ के सच्ची बाणी जो गुर्बाणी है उसनू गाइन करो उसनू पढ़ना सुनूना करो यह सर्बोतम सार परम पब कंदनी यह सर्बोतम है सब तो स्रेट है गुर्बाणी परम पब कंदनी संसार परमरूप संसार नु कटन बाली है कल मक कल कुल हार अबर बिलास नी और अवार बिना देरी तो सारे सोखा नंद देन बाली है गुर्बानी ओ अलप कहयो बहो जान ग्रिंथ सुख बास नी और सुखा विज निबास हुंदा है जो गुर्बानी पढ़दा सुनदा है असा ने थोड़ा किया इसनु बहुता समझना सोर था सिरी गुरु गुरंत महान परगट बोध बप मानिये सो भाई मान स्रोमनी स्री गुरु गुरंत सहब जी महान है एदा गुर्ब लास पातसाही शेमी बिच भी जिकर हुंदा है कि गुरु गुरंत कल जुग पहे हो स्री गुरु रूप महान दस पातसाहिया रूपे गुरु गुरु गुरंत जी जान गुरु गुरंत को पेखना गुरु गुरु गुरंत दरसाए बाद करन गुर सेंचा है पड़े गरंत मन लाए जो गुरु सहब जी दे नाल गलां बाता करनी है चौंदा है पड़े गरंत मन लाए सावधान एक अगर चीत हो के मन लगा के गुर्भाणी नु पड़े गुरु सहब जी दे नाल गलां बाता हुन गिया गुरु सहभ जी बोल दे भी हन, सुन दे भी हन जो सर्दापावना दे नाल गुर्बाणी दा जाब करदा है गुरु सहभ जी दे नाल गल्ला बाता हुं दियां बचन बिला सुन दे हन सो इस गुर्बाणी दी महमा दर सारेन पाई गुर्दाह जी के श्री गुरु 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 संसार उपी और यह पूल है, पूल दीन आई है गुर्बानी, संसार समुंदर तो तर्ण बास्ते गुर्बानी पूल दीन आई है, सवय्या तीरत राज बिचार मही मान, मान सरोमनी मही पिर्थवी बिच सरोमनी, सारे तीर्थां दा तीरत राज श्री अम्रसर साहब सरोबर है आद कथा सुन विप्र महाना ऐ महान विद्वान ब्रह्मनो तुसी त्यान दे करके कन दे करके सुनना करो आद तो मुड तो मैं सारी कथा तीरत राज जो अमरिसर सरोबर अठाट तीरता दा तीरत राज स्रुमनी तीरत है उस बारे मैं मुड तो कथा सुनाऊंधा देव सुरा सुर खीर मथेयो जदो दहिता ने देवतिया ने खीर समुंदर मथन कीता सी चतुरा दस काड दिये बेद नाना नाना पर कार दे चौदा पर कार दे रतन कटे गए समुंदर जो चौदा रतन निकले श्रीमन रंभा बारनी अमी संख गजराज बेख तेन ससी कल्पतर तनकोतन अंतर बाज ये चौदा रतन निकले दैता ने ते देवतिया ने मिल करके समुंदर रड़कना कीता मंदराचल परवत दाम दाना बनाया बासकी नाग दा नित्रा बनाया इए देवतिया ने बड़े चलाग सन हिन्हा ने कहा के तुसी सप दे नाबासकी नाग दा मू वाला पासा फड़ो बलसाली सन दैत ते देवतिया ने पूझ फड़ लई दैत बलसाली सन नाग दे मू आले पासे फड़ के नाग नू इस तरह ज़दों रड़किया चौदा रतन कड़े गए रौर परीशुर दैतन मद्ध देवतियां थे दैतन थे बिचकार रौड़ा पह गया अली निजे आपनो आपन मानना देवतिय थे दैत अपने नू अली बली समझन लगे के अजी आपने बाहु बल दे नाल ये रतन कड़े हन देवतिय के अजी आपनी भुद्दी थे नाल कड़े हन दोने अपनो आपनो आपनो आते बली समझन लगे मुहन मुहन मुह लिए सब उस मुहन पर मातमा ने मुहनी अवतार तार के दैतनों ते देवतियां उनू मुहित कर लिया मुह बिदार तबए सुख जाना जदों रतना दा मो तयाग दित्ता, तयाग बिची सारे ने सुख मन्या, देविभाग सुधा सब को प्रभ, अकाल पुर्ग भाहि गुरुने सारे नूँ और अम्रित दा छांदा परताया, खेल दिखाए दियाल मुरारी पर मातमा ने एक खेड दिखाई पूरब रूप बनाए के सुन्दर और मन मोहन पर मातमा ने पहला सुन्दर सरूप बना करके सुपाय मान सरोमनी मंदर दी उसारी दी रूची तारी ताही समय रिख माध भी द्वाय कर उसे समय माध भी रिखी दोने हाथ जोड के निमर्ता सहत बिनाए प्रभ साथ उचारी पात्र सुधा भगसो मुझ को ते हैं अकाल पुरुग भाय गुरु मैंनू अम्रद पांडा भखशना करो मैं जिस दे आसरे जिस अम्रद परताव करके पारी कठन तप करना करां सवया आइस दीनस सारंग पान सारंग पान जिस दे पान हत्थां पेच सारंग नामे तनुख है इस करके परमातमा दा नाम सारंग पान है सो सारंग पान ने उस बले आगया दित्ती माद भी रिखी नूँ एक को एक तपो बन है उस दे समान होर कोई तपो बन नहीं है जाय करो तप उगर महा तले और उथे महा उगर कठन तप करना करो वो सिद पूमी है इस पूमी दा जिकर अगय करन गे मादवी रिखी नूँ अकाल पुरुग बहिगरू ने कहा के तुसी उथे जा करके उगर कठन तप साधना करना करो ते मन होत सो सेध मकानना और तेल मात्र भी जाब करन दे नाल तब करन दे नाल और महान फल बहुता फल प्राप्त हुंदा है सेध पूमी ते जाब तब किता होया दस गुणा फल प्राप्त हुंदा है देश पंचाल रसाल सनातन जो देश पंचाल पंजाब देश है पंचाल तो पाव पंजाब देश जो सनातन है अनादी कालदा है और रसाल सुंदर तीरत राज सुधासर जाना उथे अठाड तीरता दा सरोमनी तीरत राज सुधासर जाना अमर सरसरोबर नू जानना करो तो सुन माद भी पाद गहे और उँ माद भी रिखी ने ए सुन करके अकाल पुरुग भैगुरुदे चर्न फड़े करना निद नाम पुरान बखाना ये करना निदी पारव्रम परमेसर ये अम्रित सर सरोबर तीरत राज नाम पहला कदे किसे पासों नहीं सुनेया दो निर्ख्यों नहें अम्रित तीरत अम्रित सरोबर तीरत राज मैं कदे देख्या भी नहीं है ना सुनेया है देहो दिखाए देयाल मुरारी हे दे आलू मुरारीक अकाल पुरुग भाहिगरू मैनू किर्पा करके ओ तीरत राज दिखावना करो पगत अधीन परवीन चले जान पगत अधीन रहन बाले पगत बचल करना निदान पारव्रम परमेसर अकाल पुरुग भाहिगरू दीन जन पागत माधवी रइखी दी बेन्ती परवाण करके नाल चल पए दिखाउन बास्ते बनवारी संसार बनदा माली जो अकाल पुर्ग वहिगुरु है माधवी रेखी नों तीरत राज दिखाउन बास्ते चले बाहन बाम बिसार सभा सोर वो अपना बाहन भी छड़ दिता, बाम माया भी त्याग दिती, माया जो दासी है, अकाल पुरुग भाहि गुरुदी, माया दासी भी छड़ दिती, बाहन भी छड़ दिता, सारे देवते छड़ दिते, बारज लोचन स्री गिरधारी और गिर्धारी पर मात्मा जो है ओ बारज लोचन कमल फूल बद नित्र बाले कमल फूल दे समान नित्र बाले गिर्धारी पर मात्मा माध भी रिखी दे नाल चले देख सबाय सुर ब्रेंद यहंग बद और इस परकार सारे देवते देख करके यो रोर परी चले ओ छब पारी जदों अकाल पुरुग वाहिगुरू माधभी रिखी नू लेके चले बहुत रोडा पे आ बड़ी सुबा हुई उस बिले जो पई सुर्या सुर सांग आए सिरिबर सुबाई मान सुरुमनी अकाल पुरुग वाहिगुरू दे नाल देवते ते देंद सारे चल के आए नाल सुधा सरोबर देखत पेशुर और सारे देवतेया ने सुधा सरोबर अम्र सरोबर तीरत राज देखना कीता सिरी पत सिरी हर मंदर राजै और लश्मी पती माया पती पर मातमा काल पुरग वाहिगुरू हर मंदर भी सोब देयान अपनी दासी माया देशा सिंगासन देव उपर सुबाय मान हो रहेयान पूरव मुख हर गिरा उचारी पूरव देशावल मुख करके बाणी उचारी सुन माधव रिख ब्रह्माचारी ए बर्मा आदक ए माधव माधवी रिखी सुनना करो ए सनमुक दुख पंजन माई ए जो सनमुक दुख पंजनी माई है जो पंचम पिताजी ने दुख पंजनी बेरी नाम रख्या सी ए दुख पंजनी माई है सनमुख, तिर्बद ताप हरनी सुखदाई, ए दुख पंजनी तिन्य तापानू धारे दुखानू कट्ण बाली है, मध महा तीरत मुन राजा, ए मुनी राज इस दे विचकार, अठार तीर्थां दा सरुमनी तीरत राज अम्रसर सरोबर है, गोप दारत मम उप राजा, ए गोप दारत असा ने परगड किता है, धनूस धनूस प्रत सुर बैठारे, तानूक तानूक परती सारे देवते बैठाए, तीरत राज दे चार चुफेरे, सब अंतर तिन के अनुसारे, और इसे तरह आब जाल दे अंदर, सरोबर दे अंदर, उ साथ संगय जी, अई थे कथा बिरामते आगई, समा समाब्त है, सो अगली कथा अगले पर करन अंदर, आपां कल नू सर्वन करांगे, तीरत राज दा महात्म पाई, सापाई, गुर्दाः जी, कांसी निम बासी, सारे सन्यासियां, ब्रह्म्ना नू, इस सर्वन करा रहें, क अऑ माया जी, सहल्द करें, तीर अंसर्वन करुंगे, वे, ऐ अम्रिज दा कल्स जो है, वे, अम्रिज सरसरोबर वेच तीकाया, इस्तथ किता, तहांते अम्रिज सरस्रोबर, अम्रिज सरोबर नामपया, वो अम्रिज जो चवदा रतना विच निकलाशी हो अम्रिज दा कड़ा वो से सरोबर भी टिकाया और दस्या के इस अठाड तीरत येदे विच निवास कर दे हैं इत्से सारे गंगा, जमना, गुदावरी जिनने भी नदिया हैं जितने भी तीरत हैं सब इस बिच निवास कर दे हैं इस करके तीरत राज है सो साथ संगे जी आओ दो मिन्ट बाह गुरू मंतर दी हाजरी लाके उपरन समापती है कोई रसना वांजी ना रहे सारे माई पाई रहल मिलके जाब करिये वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू हर हर नाम जपनतेयां कजन कह जमकाल नानक मंतन सुखी होए अन्ते मिले गोपाल